Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को देवउठनी एकादशी के महत्व के बारे में बताऊंगा। देवउठनी एकादशी का महत्व होता है कि उस दिन जब देव लोग उठ जाते हैं उसके बाद आप लोग शादी विवाह कर सकते हैं। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण की पूजा अर्चना करी जाती है। shaligram एवं तुलसी विवाह भी होते हैं। दीपावली के 11 दिन बाद देव प्रबोध उत्सव और तुलसी के विवाह को देवउठनी एकादशी कहते हैं। एकादशी का यह पर्व बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। देवउठनी एकादशी का महत्व होता है कि मंदिरों के व घरों में गन्ने के मंडप बनाकर श्रद्धालु भगवान लक्ष्मी नारायण की पूजा अर्चना करते हैं। उन पर बेर, चने की भाजी, आंवला सहित अन्य मौसमी फल व सब्जियां एवं पकवान का भोग भी लगाते हैं। मंडप में shaligram की प्रतिमा व तुलसी का पौधा रखकर उनका विवाह कराया जाता है। इसके बाद मंडप की परिक्रमा करते हुए भगवान ने कुंवारों के विवाह कराने और विवाहित के गौना कराने की प्रार्थना की जाती है। दीप मालिकाओं से घरों को रोशन किया जाता है और बच्चे पटाखे चलाकर खुशियां मनाते हैं। देवउठनी एकादशी के दिन ब्रह्म मुहूर्त में जल्दी उठकर स्नान करना चाहिए। इस दिन घर के दरवाजे को पानी से स्वच्छ करना चाहिए। फिर चूने व गेहूं से देवा बनाने चाहिए। उसके ऊपर गन्ने का मंडप सजाने के बाद देवताओं की स्थापना करनी चाहिए। भगवान विष्णु का पूजन करते समय गुड़, रुई, रोली, अक्षत, चावल, पुष्प रखना चाहिए। पूजन में दीप जलाकर व देव उठने का उत्सव मनाते हुए उठो देव बैठो देव का गीत गाना चाहिए। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान विष्णु व jalandhar के बीच में युद्ध हुआ था। jalandhar की पत्नी तुलसी प्रतिव्रता रहती थी। इसके कारण विष्णु jalandhar को पराजित नहीं कर पा रहे थे। jalandhar को पराजित करने के लिए भगवान युति के तहत jalandhar का रूप धारण कर तुलसी का सतीत्व भंग करने पहुंच गए। तुलसी का सतीत्व भंग होते ही भगवान विष्णु jalandhar को युद्ध में पराजित कर देते हैं। युद्ध में jalandhar को मारा जाता है। भगवान विष्णु तुलसी को वरदान देते हैं कि वे उनके साथ ही पूजे जाएंगे। एक अन्य कथा के अनुसार गंगा राधा को जड़तत्व रूप हो जाने व राधा को गंगा के जल रूप हो जाने का शाप देती हैं। राधा व गंगा दोनों ने भगवान कृष्ण को पाषाण रूप हो जाने का शाप दे दिया था। इसका कारण है कि राधा तुलसी गंगा नदी व कृष्ण shaligram के रूप में प्रसिद्ध हुए। प्रबोधनी एकादशी के दिन shaligram, तुलसी व शंख का पूजन करने से विषय पूर्ण की प्राप्ति होती है।
देवउठनी एकादशी का महत्व शास्त्रों में उल्लेखनीय है। इस दिन आप लोग एकादशी व्रत कर सकते हैं और कथा श्रवण से स्वर्ग की प्राप्ति होती है, ऐसा हमारे पुराणों में माना गया है। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।